जानते हैं मेरे अनुभव में, विश लेना मेरे लिए चमतकारी रहा है। खुद को फिर से युवा करने में और खुद के साथ बहुत सारी चीजें करने के मामले में। भारत की योग संस्कृती में, भारती रहस्वाद में, आप हर जगा कोबरा देखेंगे, हमेशा, ऐसा इसलिए है क्योंकि हमने हमेशा पाया है कि जहां भी जागरूपता की थोड़ी सी भी पहुँच होती है, इन जीवों को किसी तरह से पता चल जाता है, और वो वहां पहुँच जाते हैं, कैसे उन्हें पता चल जाता है। एक चीज है जो मेरा अनुमान है, ये मेरे लिए एक पक्का विज्ञान नहीं है, मैं अंदाज ऐसे कह रहा हूँ, क्योंकि वो पूरी तरह बहरे होते हैं, मुझे लगता है कि वो किसी दूसरे तरीके से बहुत जादा चौकनने होते हैं, और वो बहुत बहुत चौकनने हो ये कह सकते हैं कि कान जमीन पर लगे होते हैं, तो कैलिफॉर्निया में एक भूकम पाने वाला है, जो कि बारा घंटे दूर है, यानि कि धर्ती के लगभग दूसरी और है, अगर दो तीन दिनों में कोई भूकम पाने वाला है, तो ये कोब्रा एक खास तरह से बरताव करना चुरू कर देगा, अगर आप इस साफधानी से देखें, अगर आपने इस चीज़ पर परयाप महारत हासिल कर रखी हो, तो आप साफ तोर पर बता सकते हैं कि धर्ती के इस अक्षांस पर भूकम पाने वाला है, कुछ लोग ऐसे हैं जो साफ़ को देखकर ये बता सकते हैं, ये कैसे बरताव करेगा, देखकर वो बता देते हैं कि धर्ती के किस भाग में इस तरह की हल चल होने वाली है, तो क्यूंकि इसको धर्ती में थोड़े से भी, बहुत छोटे से भी कमपन का इसको पता चल जाता है, तो इस वज़े से इसमें विशेश कमपनों के लिए विश कुँ JEZ जागरूकता या समवेदन शीलता होती है, हो सकता है, जब कोई उस चीज को छूता है, जिसे हम जागरूकता कह रहे हैं. वो सारे कमपन जो आमतोर पर हर कोई हर रोज बाहर निकालता है यानि उनकी शारिरिक चीजें, मानसिक चीजें शायद वो कम से कम रह जाती है उन कमपनों की अनुपस्थिती को कोबरा फैचान जाता है अगर आप बहुत ध्यान में हो जाएं आप जंगल में बैठें और ध्यान में हो जाएं कोबरा आपके चारों तरफ एकटा हो जाएंगे वो आकर आपके पास बैठ जाएंगे जैसे कि वो आपका इंतजार कर रहे हो ये कितनी ही बार मेरा खुद का अनुभव रह चुका है और इस परंपरा के कितने ही योगी हमेशा इस चीज़ को सही बताएंगे हमेशा क्योंकि वो किसी इनसान में कमपनों की कमी को भाप जाते हैं जब कमपन बहुत कम हो जाते हैं या बहुत सूक्षम हो जाते हैं तो आपने आप उस तरफ खिंचे चले आते हैं सभी जहरीले जीव, जो अपने शरीर में विश्व बनाते हैं, उन सभी को ये पता चल जाता है, शायद मैं यहां अंदाजा लगा रहा हूँ, ये बस एक अनुमान है, देखिए, कुछ जीव हैं, जो अपनी क्रमिक विकास की प्रक्रिया के चलते विश्व बनाते हैं, शायद इसलिए की इसका शारिरेकाकार और चीजें कुछ इस तरह की हैं, की बिना घातक विश्व के ये जिन्दा नहीं रह पाताया। इसे लगातार खत्रा रहता है, तो कि इसको इतना जादा खत्रा महसूस होता है, ये इस इनसानों के लिए भी सच है, जो हमेशा खत्रा मह मान लीजे, सापों के हाथ पैर नहीं है, उन्में वो काबिलियत नहीं है, जो बाकी जीवों में है, तो उन्होंने समय के दौरान जहर विक्सित कर लिया होगा, वरना वो जिन्दा नहीं रह पाते, वरना उन्हें खाने को कुछ नहीं मिलता, उनके आस-पास के जीव तेजी स चलते हैं, लेकिन फिर फिर भी ये शिकार कर लेते हैं, और जिन्दा रहते हैं, क्योंकि इनमें जहर होता हैं। जीवों में देखा है क्योंकि जहर बनाने के लिए उनमें एक विशेश प्रक्रिया चलती रहती है। जीवों में विश लेना मेरे लिए चमतकारी रहा है। ये आपको सोने नहीं देगा, ये आपको जगा के रखेगा और दर्द और आनन्द के बीच बस थोड़ा सा ही फासला होता है। एक बार अगर निरोलोजिकल सिस्टम एक खास तरह से जंजना गया, तो आप इसे जागरुक तोर पर दर्द यानन्द बना सकते हैं। तो वो रोते हैं, हसते हैं, रोते हैं, हसते हैं और ये सब 24 से 48 घंटे चलता है, तो आप इसके बाद, कहीं न कहीं, कुछ जीवों की पहुंच इन चीजों तक कुछ जादा होती है। उनकी पहुंच भले ही जागरुकता तक न हो, लेकिन जहां कोई जागरुकता तक पहुंचा है, वो उसे महसूस कर लेते हैं। जाते हैं, यानि कि उस तरह के कमपन को, क्यूंकि वो बहुत निश्क्री महसूस करते हैं। पहुत जाते हैं, वो बहुत निश्क्री महसूस करते हैं।